Hello everyone, welcome to ExamQuest. इस वीडियो के अंदर हम 14 नवंबर की रेलेवेंट न्यूज़ को कवर करेंगे। वीडियो में जो हम पीडीएफ यूज़ कर रहे हैं उसे एक्सेस करने के लिए आप हमारी एंड्रॉयड ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। ऐप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। पहली न्यूज़ जो हम कवर कर रहे हैं वो इंडो यूएस रिलेशन से जुड़ी हुई है। इसके अंदर हमें दो चीज़ें पता होनी चाहिए। पहली तो रशिया का S four hundred missile defence system और दूसरा काटसा। तो पहले काटसा का देखते हैं। काटसा एक एक्ट है जिसको यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने बनाया हुआ है। ये एक्ट क्या करता है, ये सैंक्शन का इस्तेमाल करता है, सैंक्शन को यूज करता है अपने एडवर्सरीज को कमजोर करने के लिए। इसके अंदर यूएस ने तीन देशों के ऊपर सैंक्शन लगा रखी है। वो तीन देश कौन से हैं? नॉर्थ कोरिया, ईरान और रशिया। तो एक तो उसने इन तीन देशों के ऊपर सैंक्शन लगा रखी है। एक दूसरी चीज ये एक्ट क्या कहता है कि अगर कोई और देश, जैसे कि एग्जांपल के तौर पे इंडिया ले लेते हैं, कि अगर कोई और देश इन तीनों देशों के साथ ज्यादा बड़ी-बड़ी ट्रांजैक्शंस करेगा तो यूएस उस देश के ऊपर भी सैंक्शन लगा सकता है। तो भले ही इंडिया जो है वो यूएस का एडवर्सरी नहीं है, लेकिन अगर इंडिया रशिया के साथ बहुत बड़ी ट्रांजैक्शन कर रहा है तो रशिया को बहुत ज़्यादा पैसा मिलेगा, रशिया जो है मजबूत होगा। यूएस ये नहीं चाहता है। तो यूएस क्या कहता है कि अगर तुम बड़ी डील करोगे इन तीन देशों में से किसी के भी साथ तो हम तुम्हारे ऊपर सैंक्शन लगा देंगे, भले ही तुम हमारे एडवर्सरी ना हो। तो इससे इंडिया जैसे देशों के ऊपर एक दबाव रहता है कि वो नॉर्थ कोरिया, ईरान और रशिया के साथ बहुत बड़ी बड़ी सिग्निफिकेंट, सिग्निफिकेंट ट्रांजैक्शंस ना करें। तो ये न्यूज़ में क्यों था? ये न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि इंडिया रशिया से एक मिसाइल डिफेंस सिस्टम खरीद रहा है जिसका नाम है S four hundred, S four hundred Triumph missile system. अब ये ट्रायम्फ मिसाइल सिस्टम के बारे में भी थोड़ा सा देख लेते हैं। ये मिसाइल्स नहीं है, हम मिसाइल नहीं खरीद रहे, हम मिसाइल डिफेंस सिस्टम खरीद रहे हैं पूरा का पूरा। अब दोनों में डिफरेंस क्या है? मिसाइल का तो क्या मतलब हुआ? मिसाइल का मतलब ये है कि हमारे पास एक मिसाइल है जो दूसरे टारगेट पे हमला कर सकती है, सिर्फ हमने एक मिसाइल खरीद ली। लेकिन मिसाइल डिफेंस सिस्टम के अंदर आपको एक रडार मिलता है, ढेर सारी मिसाइल्स मिलती है। और इस डिफेंस सिस्टम का काम क्या है? मान लीजिए ये इंडिया है, इंडिया के इंडिया के जो एटमॉस्फेयर कह लीजिए या फिर इंडिया के जो एयर है, वहां पे इंडिया के, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है वीडियो को लाइक करना ना भूलें, दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। हमारी ऐप आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। एयर स्पेस के अंदर ऐसी चीज़ें आ रही है जो कि इंडिया के ऊपर हमला कर सकती है, जैसे कि कोई ड्रोन हो गया, कोई ड्रोन उड़ता हुआ आ रहा है या फिर कोई एयरक्राफ्ट उड़ता हुआ आ रहा है या फिर इंडिया की तरफ कोई मिसाइल आ रही है, ठीक है। तो मान लीजिए इंडिया ने रशिया का ये मिसाइल डिफेंस सिस्टम खरीद रखा है और अपने यहाँ लगा रखा है, तो यहाँ पे एक रडार होगा, रडार इन चीज़ों की पोजीशन पता करेगा कि ये जो उड़ती हुई चीज़ें आ रही हैं ये कहाँ पर है। ये रडार उसकी एक्यूरेट पोजीशन पता करेगा और फिर इंडिया के सरफेस से एक मिसाइल लॉन्च होगी और मिसाइल, ये जो भी मिसाइल आ रही है इंडिया की तरफ हमला कर रही है, उसको रास्ते में ही इंटरसेप्ट कर देगी और रास्ते में ही उड़ा देगी। तो इससे क्या होगा, जो भी इंडिया की टेरिटरी के ऊपर हमला होने वाला है ऊपर हवा से, वो रास्ते में ही खत्म हो जाएगा। तो इसको कहा जाता है मिसाइल डिफेंस सिस्टम, यानी कि हमने अपने आप को मिसाइलों से बचा लिया है।
तो इंडिया जो है वो रशिया के साथ ये खरीदना चाहता है रशिया से S four hundred Triumph missile defence system. इसके बारे में कुछ चीज़ें देखिए, मैंने क्या कहा, सरफेस से मिसाइल चलेगी, इंडिया के सरफेस से मिसाइल चलेगी और इंडिया की तरफ जो मिसाइल, एयरक्राफ्ट या ड्रोन आ रहा है उसको हवा में ही मार गिराएगी, उसको हवा में ही मार गिराएगी। तो सरफेस से मिसाइल चली है और हवा की तरफ चली है। तो ये कैसा मिसाइल डिफेंस सिस्टम है? ये surface to air missile system है जिसको रशिया ने डेवलप किया है। ये थ्री लेयर्ड सिस्टम है, यानी कि तीन अलग अलग लेयर के अंदर चीजों को इंटरसेप्ट करने की कोशिश रहेगी। किन किन चीजों को ये रोक सकता है? ये रोक सकता है सौ, सौ टारगेट को ये ट्रैक कर सकता है और एक साथ छह टारगेट्स को रोक सकता है, उनको एंगेज कर सकता है, यानी कि हवा में ही मार गिराने की क्षमता रखता है छह टारगेट्स को एक साथ। इसकी रेंज आपकी 400 किलोमीटर है, ठीक है, 400 किलोमीटर दूरी तक जा सकता है। और ऊंचाई कितनी? ऊंचाई है 30 किलोमीटर, यानी 30 किलोमीटर ऊपर जा सकता है और 400 किलोमीटर दूर जा सकती है ये मिसाइलें, ठीक है। तो इसके अंदर आपको बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं, जैसे रडार मिलता है, एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइल्स मिलती हैं, लॉन्चर मिलता है, कमांड एंड कंट्रोल सेंटर बनाना पड़ता है। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। एक और चीज़, ये जो ट्रायम्फ मिसाइल सिस्टम है ये चाइना ऑलरेडी रशिया से ले चुका है, ठीक है। तो इंडिया के लिए, इंडिया को भी लेने की इसलिए ज़रूरत पड़ रही है क्योंकि बहुत ही एडवांस्ड सिस्टम है ये। इसके जैसे बहुत सारे सिस्टम एग्जिस्ट करते हैं, जो कि आयरन डोम, आयरन डोम एक सिमिलर कॉन्सेप्ट पे काम करता है जो कि इसराइल का है। जो यूएस का सिस्टम है एंटी मिसाइल डिफेंस सिस्टम जो है उसका नाम है थाड। थाड की फुल फॉर्म है terminal high altitude air defence system. तो इंडिया को भी ऐसे ही एक सिस्टम की जरूरत है और इसीलिए इंडिया यहाँ से खरीदना चाहता है। अब दिक्कत यह है कि यूएस कहता है कि नॉर्थ कोरिया, ईरान और रशिया के साथ सिग्निफिकेंट ट्रांजैक्शन मत करो। इंडिया जो है वो रशिया से ये मिसाइल डिफेंस सिस्टम खरीद रहा है। तो अब ये डर है कि क्या यूएस इंडिया के ऊपर भी सैंक्शन लगाएगी या नहीं लगाएगी। अब महीनों तक इस चीज़ के ऊपर डिस्कशन होती रहेगी, एडिटोरियल आते रहेंगे, बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है, थोड़ा थोड़ा बस अपने आप को ब्रशअप रखना कि क्या क्या चीज़ें हो रही हैं, बाकी सब हम एक साथ कवर कर लेंगे जब भी कुछ कंक्रीट डेवलपमेंट होगी यहाँ पर। अगली न्यूज़ COP26 से जुड़ी हुई है, जो ग्लासगो के अंदर मीटिंग हो रही है UNFCCC की, United Nation Framework Convention on Climate Change की जो 26 मीटिंग है ग्लासगो में, उसकी जो डील थी उस डील पे साइन कर दिए हैं, वो डील स्ट्रक हो चुकी है। और वो स्ट्रक होने में लास्ट मोमेंट पे कुछ चेंजेस हुए थे, जो चेंजेस इंट्रोड्यूस करवाए थे इंडिया ने, इंडिया और चाइना भी आप इसके अंदर इंक्लूड कर सकते हैं। ये चेंजेस क्या है, देखिए जो ड्राफ्ट बना हुआ था जिसके ऊपर सारे के सारे देश डिस्कशन कर रहे थे, जिसको साइन करने की बात हो रही थी, उस ड्राफ्ट के अंदर ये लिखा हुआ था कि जितने भी देश हैं वो अपनी कोल को जो सब्सिडी प्रोवाइड करते हैं उस सब्सिडी को पूरी तरह से खत्म कर देंगे। क्या कर देंगे? फेज आउट कर देंगे कोल की सब्सिडी को। लेकिन आप जानते हैं कि इंडिया और चाइना डेवलपिंग देश हैं, इनको अभी बहुत ज्यादा ग्रो करना है और जब भी वो ग्रो करेंगे तो उन्हें एनर्जी की रिक्वायरमेंट है।
आज की डेट में इंडिया और चाइना कोल के ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है और काफ़ी सब्सिडी भी प्रोवाइड की जाती है। तो इसीलिए इंडिया और चाइना ये कह रहे थे कि हम अपनी कोल की सब्सिडी को फेज आउट नहीं कर सकते, ख़त्म नहीं कर सकते, हम इसको कम कर सकते हैं। तो इंडिया ने कहा कि अगर आप चाहते हो कि ड्राफ्ट पे साइन हो तो आप अपनी लैंग्वेज चेंज करो, आप ये मत बोलो कि फेज आउट करना है, आप ये बोलो कि फेज डाउन करना है। हम अपनी सब्सिडी को कम करने के लिए तो तैयार हैं, लेकिन फेज आउट करने के लिए तैयार नहीं है। तो ये एक सिग्निफिकेंट चेंज है जो कि इंडिया और चाइना की वजह से इंट्रोड्यूस हुआ है, तो इसीलिए आपको याद रखना है। दूसरा, एक डिमांड उठाई है अफ्रीकन देशों ने और जो आइलैंड नेशंस हैं उन्होंने एक डिमांड उठाई है कि एक ग्लासगो फैसिलिटी स्टार्ट होनी चाहिए। ये ग्लासगो फैसिलिटी क्या है? ये ग्लासगो फैसिलिटी एक तरह से मैकेनिज्म है जो पैसा प्रोवाइड करेगा उन देशों को जो कि क्लाइमेट चेंज की वजह से अभी सफ़र कर रहे हैं, क्लाइमेट चेंज की वजह से जिन्हें कुछ नुकसान हो रहा है उन्हें पैसा प्रोवाइड किया जाए ग्लासगो फैसिलिटी के अंदर। उन्होंने एक और सेंटेंस बोला है और वो क्या है? वो है कि जो ग्लासगो फैसिलिटी है वो अडेप्टेशन फंड का हिस्सा बनेगी। अब सवाल होता है कि ये अडेप्टेशन फंड क्या है? अडेप्टेशन फंड 2001 के अंदर स्टैब्लिश हुआ था और अडेप्टेशन फंड का काम क्या था? नाम देखिए आप, नाम से क्या पता चलेगा, अडेप्ट करना। अडेप्ट करना यानी कि जब भी क्लाइमेट चेंज होगा तो क्लाइमेट चेंज में आपके रेन का पैटर्न चेंज हो जाएगा। जैसे आप क्रॉप्स ग्रो करते हैं उन क्रॉप्स पे भी कुछ असर पड़ेगा, तो इन क्रॉप्स को भी बदलने की ज़रूरत है। तो अडेप्टेशन का मतलब होता है कि क्लाइमेट चेंज के अनुरूप, क्लाइमेट चेंज के हिसाब से अपने आप को चेंज करते जाओ, अपने आप को बदलते जाओ, ताकि उस क्लाइमेट, जो नया क्लाइमेट आता जा रहा है तुम उस क्लाइमेट में भी सर्वाइव कर सको। यानी कि अगर तुम्हारी वीट नहीं उग पा रही है तो कोई और क्रॉप उगाने लगो, वीट के ऊपर रिसर्च करो कि वो अलग टेम्परेचर पर भी ग्रो करने लगे। तो हम क्या कर रहे हैं, हम क्लाइमेट चेंज को देखिए, एक तो तरीका होता है क्लाइमेट चेंज को स्लो डाउन कर दो कि क्लाइमेट ही चेंज ना हो, ठीक है, एक तो ये तरीका है। तो इसके लिए काम हो रहा है, जिसके लिए हम पेरिस एग्रीमेंट कर रहे हैं कि हम जो टेम्परेचर है, ग्लोबल टेम्परेचर ज़्यादा इंक्रीज ना हो, इसके लिए काम कर रहे हैं, क्योंकि जितना ज़्यादा टेम्परेचर इंक्रीज होगा उतनी ही ज़्यादा आपके सी लेवल राइज होगा, बहुत सारी और भी चीज़ें चेंज होंगी, ठीक है। तो एक तो ये होता है कि क्लाइमेट चेंज को ही रोक दो। दूसरा क्या होता है, देखो क्लाइमेट चेंज तो जब रुकेगा तब रुकेगा, जब तक क्लाइमेट चेंज नहीं रुक रहा तब तक जो भी दिक्कतें आ रही हैं उन दिक्कतों के हिसाब से अपने आप को बदल लो, इसको कहा जाता है अडेप्टेशन। तो अडेप्टेशन करने के लिए ये एक अडेप्टेशन फंड 2001 के अंदर बनाया था, जिसके अंदर जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं, डेवलपिंग कंट्रीज हैं जो कि क्लाइमेट चेंज से बहुत ज़्यादा अफेक्ट होती हैं, वल्नरेबल हैं क्लाइमेट चेंज के, उनको पैसा प्रोवाइड किया जाएगा। ये जो पैसा है ये पैसा काम आएगा अडेप्टेशन के लिए, तुम जो भी स्कीम्स जो भी प्रोग्राम्स बना रहे हो उनको फंड करने के लिए। तो ये अडेप्टेशन फंड 2001 में बना था। अडेप्टेशन फंड के अंदर जो पैसा आता है वो आता है क्लीन डेवलपमेंट मैकेनिज्म का 2% शेयर। ये क्लीन डेवलपमेंट मैकेनिज्म क्या होता है, इसके लिए आपको क्योटो प्रोटोकॉल के बारे में जानना पड़ेगा। आप हमारी एनवायरनमेंट की वीडियो देख सकते हैं, उसके अंदर क्योटो प्रोटोकॉल में ये बहुत डिटेल में समझाया हुआ है, ठीक है। या फिर अगर वैसे चाहे कहीं और से रीड करना चाहें तो वहाँ से भी रीड कर सकते हैं। तो इसके अंदर पैसा एक तो आपका क्योटो प्रोटोकॉल से जाएगा और दूसरा गवर्नमेंट और प्राइवेट पार्टीज भी डोनेशन कर सकती है।
अडेप्टेशन फंड को सुपरवाइज और मैनेज कौन करता है, उसके लिए एक अडेप्टेशन फंड बोर्ड बना हुआ है और वर्ल्ड बैंक जो है वो उसका ट्रस्टी है। तो ये चीज़ें आपको COP26 के बारे में पता होनी चाहिए थी। बाकी कल की जो न्यूज़ थी उसके अंदर भी इसके बारे में कुछ डिस्कशन हुई थी, आप उसको भी देख सकते हैं, आपको बेनिफिशियल रहेगा। अगली जो न्यूज़ है इसके अंदर न्यूज़ इंपॉर्टेंट नहीं है, पर न्यूज़ जिन चीज़ों के बारे में बात कर रही है वो चीज़ें इंपॉर्टेंट है। जैसे इस न्यूज़ के अंदर आपको एक तो एनजीटी के बारे में पता होना चाहिए कि एनजीटी क्या होती है, ये होता है नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल। दूसरा आपको प्लास्टिक से जुड़े हुए जो रूल्स बने हुए हैं उन रूल्स के बारे में पता होना चाहिए। तो देखिए अभी एनजीटी बहुत न्यूज़ में रहता है, तो अगली बार जब एनजीटी न्यूज़ में आएगा तो हम एनजीटी कवर कर लेंगे। आज हम प्लास्टिक के जो रूल्स हैं उनको थोड़ा सा देख लेते हैं। देखिए 2016 के अंदर प्लास्टिक को कैसे मैनेज किया जाए, प्लास्टिक से जो प्लास्टिक वेस्ट बनता है उसको कैसे मैनेज करें, उसके लिए रूल्स बने थे। ये जो 2016 के रूल्स थे ये प्रोहिबिट करते थे कि आप कोई भी प्लास्टिक का बैग जो कि 50 माइक्रोन से कम थिकनेस का हो, यानी कि बहुत ही पतले वाले लो क्वालिटी के जो प्लास्टिक बैग्स हैं, आप उनको ना तो मैन्युफैक्चर कर सकते हो, ना इंपोर्ट कर सकते हो, ना स्टॉक कर सकते हो, ना डिस्ट्रीब्यूट, ना सेल, ना ही उसका इस्तेमाल कर सकते हो। बेसिकली उन्होंने कहा था कि जो लो क्वालिटी के लो क्वालिटी के पतले प्लास्टिक हैं उनको एक तरह से बैन कर दिया था, उनको प्रोहिबिट कर दिया था। इंप्लीमेंट करने की जिम्मेदारी दी गई थी सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड को, यानी कि सीपीसीबी को दी गई थी। अब ये जो प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स हैं इनको ही अमेंड कर दिया है 2021 के अंदर, और 2021 में क्या कह दिया है कि जो सिंगल यूज प्लास्टिक है, यानी कि ऐसा प्लास्टिक जिसको आप एक ही बार यूज कर सकते हो, वो प्रोहिबिटेड है। जून या फिर जुलाई, आई थिंक जुलाई 2022 से, हाँ जुलाई 2022 से आप सिंगल यूज प्लास्टिक को ना तो मैन्युफैक्चर करोगे, ना इंपोर्ट, ना स्टॉक, ना कुछ। दूसरा इन्होंने क्या किया है, पहले कितनी कितनी थिकनेस की उसको प्लास्टिक को ये लो ग्रेड मान रहे थे, 50 माइक्रोन की। अब इन्होंने क्या कर दिया है, इन्होंने कहा है जो 75 माइक्रोन की थिकनेस है, 75 माइक्रोन की थिकनेस को आप यूज नहीं कर सकते हो, यानी कि जो भी प्लास्टिक आप यूज करोगे वो 75 माइक्रोन से 75 माइक्रोन से ज्यादा मोटा होना चाहिए। पहले कितना था, 50 माइक्रोन था, ठीक है। उन्होंने कहा है कि 30 सितंबर से जो आप प्लास्टिक बैन करोगे वो वो होगा जो कि 75 माइक्रोन से पतला है। फिर उसके बाद जब 31 दिसंबर 2022 आ जाएगी उसके बाद से हम इसकी डेफिनेशन को और ज़्यादा स्ट्रिक्ट बना देंगे और इसकी डेफिनेशन क्या कर देंगे, हम कहेंगे कि जो भी प्लास्टिक बैग 120 माइक्रोन से पतला है वो सारा का सारा प्रोहिबिट हो जाएगा। ठीक है, ऐसा इसलिए किया है क्योंकि जितनी मोटी प्लास्टिक होती है उतना ही उसको रिसाइकल करना आसान होता है, उसको हैंडल करना आसान होता है। जितनी पतली प्लास्टिक होगी उतना ही उसको हैंडल करना और रिसाइकल करना मुश्किल हो जाता है, तो वो सिर्फ एनवायरनमेंट के अंदर वेस्ट बन जाती है। तो पहले ये था कि 50 माइक्रोन से पतली प्लास्टिक यूज ना करो, अब कर दिया है कि 30 सितंबर के बाद से आप 75 माइक्रोन की प्लास्टिक यूज मत करो, इकतीस दिसंबर के बाद से आप 2022 के बाद से आप 120 माइक्रोन से पतली प्लास्टिक यूज नहीं कर सकते। और ये रूल कब से लागू होंगे? ये रूल लागू होंगे आपके 1 जुलाई 2022 से, ठीक है।
तो ये हमारे प्लास्टिक वेस्ट के थे। एनजीटी के बारे में हम दोबारा से एनजीटी आएगा डिस्कशन में, तब देख लेंगे। फिर जो हमारी न्यूज़ है ये नेशनल से जुड़ी हुई न्यूज़ है। ऐसा ये न्यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। इसका जो टॉपिक है मुल्ला पेरियार डैम, हम इसको कवर करते हैं क्योंकि ये टॉपिक इशू, ये जो टॉपिक है ये इंपॉर्टेंट है। मुल्ला पेरियार से ही आप ये समझ जाएंगे कि ये जो डैम बना हुआ है ये डैम किन नदियों पे बना है। एक तो पेरियार नदी और मुल्लैयार नदी के ऊपर ये डैम बना हुआ है। तो जो ये पेरियार नदी है, पेरियार नदी केरला की पेरिनियल नदी है, पेरिनियल, पेरिनियल यानी कि पूरे साल ये नदी बहती रहती है और इसको केरला की लाइफलाइन कहा जाता है। ये जो डैम बना है ये डैम केरला के अंदर स्थित है। ये डैम कहाँ पे है? केरला के अंदर है। ये बना था आपका 1880s में, ठीक है, 1880s से आप याद रखेंगे कि ये डैम बना था। तो केरला में ये डैम बना है 1880s में, लेकिन इसको ऑपरेट करने की जिम्मेदारी दे दी गई थी तमिलनाडु को। ये डैम बनाने के पीछे कारण ये था कि केरला के अंदर जो नदी जा रही है पेरियार, पेरियार में पूरे साल पानी रहता है। इस पेरियार नदी का कुछ पानी तमिलनाडु को दे दिया जाए। तमिलनाडु ईस्ट में है, ठीक है, पेरियार नदी आपके केरला में बह रही है। तो ईस्ट में जहां पे तमिलनाडु में पानी नहीं है उस ड्राई रीजन के अंदर इस पेरियार नदी का पानी पहुंचा दिया जाए ताकि यहाँ पे ड्रिंकिंग वाटर मिल सके, यहाँ पे वो अपनी फार्मिंग कर सके। तो फार्मिंग और ड्रिंकिंग वाटर के लिए काम किया गया था। लेकिन अब दिक्कत ये हो रही है कि केरला कह रहा है ये डैम बहुत पुराना हो चुका है, बहुत कमजोर हो चुका है, इसकी जो हाइट है इसकी हाइट इंक्रीज नहीं होनी चाहिए। जबकि तमिलनाडु कह रहा है कि इस, हमें इसकी हाइट बढ़ाने की जरूरत है। तमिलनाडु कह रहा है हम चाहते हैं कि इसकी हाइट 142 फीट हो जाए, लेकिन केरला कह रहा है कि उससे अगर कभी अर्थक्वेक आता है, बहुत ज़्यादा बारिश होती है, तो उस केस में हमारे यहाँ फ्लड आ जाएगा, हमारे यहाँ बाढ़ आ जाएगी। तो केरला कहता है इसकी जो हाइट है वो 139 पर ही रहनी चाहिए, 139 फीट पर रहनी चाहिए। इस वजह से इन दोनों के बीच में लड़ाई होती रहती है, दोनों सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट जाते रहते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने अभी एक डिसीजन दे रखा है कि आप इस डैम की जो हाइट है वो 139.5 फीट तक ही रखेंगे, उससे ज़्यादा नहीं बढ़ाएंगे। तो इस लड़ाई की वजह से ये मुल्ला पेरियार डैम जो है वो बार बार न्यूज़ में रहता है। तो थोड़ा सा आप इसका बैकग्राउंड देख लीजिए। बैकग्राउंड क्या है, 123 ईयर ओल्ड डैम है ये, और मुल्लैयार और पेरियार नदी के ऊपर बना हुआ है। और कहां पर बना है ये? केरला के अंदर स्थित है। ये डैम किस लिए बना था? डैम इसलिए बना था कि जो पेरियार नदी है, पेरियार नदी जो केरला में बह रही है, इसके कुछ पानी को तमिलनाडु का, तमिलनाडु का जो सूखा रीजन है, एरिड रीजन है, वहां पे इस पानी को पहुंचाया जा सके ताकि वो पी सके पानी और वहां पे फार्मिंग कर सके। और ये जो तमिलनाडु इसको ऑपरेट कर रहा है, अंग्रेजों ने तमिलनाडु को इसकी लीज दे दी थी। लीज दे दी थी कब तक के लिए? हजार सालों के लिए, 999 सालों के लिए तमिलनाडु इस डैम को ऑपरेट करेगा। इतना अभी आपको इस न्यूज के बारे में पता होना चाहिए। लड़ाई क्या चल रही है? केरला कह रहा है कि इसकी हाइट मत इंक्रीज करो, तमिलनाडु कह रहा है कि इसकी हाइट इंक्रीज कर दो। सुप्रीम कोर्ट ने अभी इस पर रोक लगा रखी है कि अभी हाइट आप ज्यादा इंक्रीज नहीं करेंगे।
अगली, ये दिल्ली के अंदर पॉल्यूशन फिर से इंक्रीज हो गया, पॉल्यूशन से जुड़ा न्यूज़ बस आप रीड कर लीजिएगा, बहुत डिटेल नहीं जाननी है। ये दो चीज़ें आपको जाननी है। दो चीज़ें क्या हैं, देखिए हमारा air prevention and control of pollution act ताकत देता है सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड को, सीपीसीबी को ये ताकत देता है कि वो एयर क्वालिटी के स्टैंडर्ड्स बता सके कि कौन सी एयर अच्छी है, कौन सी एयर गंदी है, उसके वो स्टैंडर्ड निर्धारित कर सके कि अगर इतना पॉल्यूशन है तो ये एयर अच्छी है, इतना पॉल्यूशन है तो ये एयर गंदी हो गई। तो उस स्टैंडर्ड को, उस स्टैंडर्ड को जो सीपीसीबी ने स्टैंडर्ड्स बनाए हैं उसका नाम दिया गया है national ambient air quality standards. ठीक है, ये स्टैंडर्ड्स बने हुए हैं। इस स्टैंडर्ड के अंदर कुछ पॉल्यूटेंट्स को कवर किया गया। ये पॉल्यूटेंट्स आपको पता होने चाहिए कैसे कैसे हैं, सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, ठीक है, तो याद रखने के लिए दोनों O2 वाले, सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड। फिर उसके बाद पार्टिकुलेट मैटर आ जाएंगे, दो पार्टिकुलेट मैटर हम इसके अंदर देखेंगे, 10 और 2.5। फिर उसके बाद O2 आ चुका है, अब O3 ले आइए, SO2 और NO2 आ गया, अब O3 भी आ गया, PM10 और 2.5 आ गया, ठीक है। SO2 वाले आ गए, 3 वाले आ गए, एक सिंगल O वाला हम कार्बन मोनोऑक्साइड इसके अंदर रख लेते हैं, ठीक है। तो ये जो छह हैं इनको आप ऐसे याद कर लें कि सिंगल ऑक्सीजन वाला कार्बन मोनोऑक्साइड, डबल ऑक्सीजन वाला आपका SO2 और NO2, और तीन ओ, तीन ऑक्सीजन वाला O3, ये याद रख लीजिए। फिर पार्टिकुलेट मैटर आपके 2.5 और 10 हो गए। उसके बाद आपके अमोनिया, बेंजीन, बेंजो, आर्सेनिक और निकल, ये आप जैसे भी कोई शॉर्ट फॉर्म बना के याद करना चाहें याद रख सकते हैं। एक इसके अंदर देखने वाली बात क्या है, इसके अंदर आपको कहीं पे भी CO2 दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है कि CO2 इसके अंदर नहीं है। फिर उसके बाद ये तो स्टैंडर्ड्स बने हुए हैं, स्टैंडर्ड के अंदर हम बस ये देख रहे हैं कि कौन सी क्वालिटी अच्छी है, कौन सी गंदी है। फिर उसके बाद ये अब लोगों तक इंफॉर्मेशन पहुंचानी है कि तुम्हारे आसपास का वातावरण गंदा है, मास्क लगा के बैठो। तो लोगों तक इंफॉर्मेशन पहुंचाने के लिए एक इंडेक्स बनाया है सीपीसीबी ने, उस इंडेक्स का नाम है नाकी, नेशनल एम्बिएंट एयर क्वालिटी। इसका काम है लोगों तक ये कम्युनिकेट कर देना कि तुम्हारे यहाँ कैसी एयर आज की डेट में आ रही है। तो छह कैटेगरी बना रखी है, good, satisfactory, moderate, poor, very poor, severe. Delhi अभी सीवियर की कैटेगरी में पहुंच चुकी है। इसके अंदर वो आठ पॉल्यूटेंट को मेजर करते हैं, आठ पॉल्यूटेंट को मेजर करके लोगों तक बता देते हैं तुम्हारे यहाँ पे कैसी क्वालिटी है। आठ पॉल्यूटेंट इसमें कौन से हो जाएंगे, तो देखिए CO, NO2, SO2, O3, ये तो सारे के सारे वही आ गए। PM 2.5 और 10, ये सब हमने याद किया ही था। इसके अलावा कौन सा आ जाएगा, इसके अलावा आपका अमोनिया और लेड, ये आ जाएगा, ठीक है। तो ये जो आपको आठ दे रखे हैं इन सबको आपको याद रखना है। एक ऐप बनी है समीर ऐप। समीर ऐप का काम है जहां पे हम ये जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है, इस एयर क्वालिटी इंडेक्स के बेसिस पर वो इंफॉर्मेशन समीर ऐप के थ्रू दी जा सकती है। तो इतना आप यहाँ पे याद कर सकते हैं, ये आपके प्री के लिए काफी इंपॉर्टेंट हो सकता है।
फिर ये नक्सलिज्म से जुड़ी हुई एक न्यूज़ है, न्यूज़ नहीं आपको पढ़नी है, बस हेडलाइन आप पढ़ लीजिए कि कुछ नक्सल के या फिर कुछ माओइस्ट के जो लीडर्स थे उनकी डेथ हो गई है, उनको मार गिराया है। फिर 26 नक्सल को गढ़चिरौली में मार गिराया है। तो ये भी न्यूज़ आप एक बारी बस रीड कर सकते हैं। इसकी जो डिटेल है उसको देख लेते हैं अब हम। जो नक्सलिज्म है वो आपका 1960s के अंदर स्टार्ट होता है और उसके पीछे के हम कारण देख लेते हैं। देखिए अभी आज की डेट में कोई भी आपसे एग्जाम में ये नहीं पूछ रहा कि कब स्टार्ट हुआ, कैसे स्टार्ट हुआ, क्या उसकी हिस्ट्री थी। नक्सलिज्म के बारे में ये पूछते हैं कि क्यों स्टार्ट हुआ, कॉजेज क्या है और इसको अब आज की डेट में हम कैसे इसको टैकल कर सकते हैं, नक्सलिज्म को कैसे खत्म किया जा सकता है या हराया जा सकता है, तो उसी के बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। तो क्यों स्टार्ट हुआ था उससे हमें पता चल जाएगा कि हम उसको कैसे हरा सकते हैं। पहला तो कारण ये था इसके स्टार्ट होने का कि पॉलिटिकली जो ट्राइबल्स थे, ट्राइबल्स की पॉलिटिक्स के अंदर पार्टिसिपेशन ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल थी। उनके कंसर्न्स को कोई भी ध्यान नहीं देता था, सब आते थे उनके एरिया के अंदर जो भी डेवलपमेंट करनी होती थी वो करते थे, लेकिन ट्राइबल्स का पॉलिसी मेकिंग के अंदर कोई भी रोल नहीं होता था, ना के बराबर आप मान लीजिए। तो इसकी वजह से ट्राइबल्स की अपलिफ्टमेंट नहीं हो रही थी। और दूसरा कारण हम इकोनॉमी में देख सकते हैं, वो क्या, देखिए ट्राइबल्स जो हैं, ज़्यादातर जो ट्राइबल्स रहती हैं वो ऐसे एरिया में रहती हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज हैं, बहुत ज़्यादा मिनरल्स पाए जाते हैं, बहुत ज़्यादा फॉरेस्ट हैं। तो ऐसे एरिया के अंदर जो गवर्नमेंट होती थी, कोई भी गवर्नमेंट हो चाहे वो, वो आती थी इन रिसोर्सेज को, इन फॉरेस्ट को एक्सप्लॉइट करती थी, इन रिसोर्सेज को एक्सट्रैक्ट करती थी। एक्सट्रैक्ट करने के लिए क्या होता था, ढेर सारे जंगल काटने पड़ जाते थे और जो ट्राइबल पॉपुलेशन है उसको एक जगह से दूसरी जगह डिस्प्लेस कर दिया जाता था। अब डिस्प्लेस करने के बाद उनको अच्छी रहने की सुविधाएं नहीं मिलती थी। इससे पहले तक ट्राइबल्स जो हैं जिन भी जंगलों में रह रहे थे उन जंगलों के साथ उनका एक सिम्बायोटिक रिलेशन था, वो जंगल को प्रोटेक्ट करते थे, बदले में उनकी पूरी की पूरा जो दिन है, उनका खाना हो, उनकी इनकम हो, हर एक चीज़ जंगल पे डिपेंड करती थी। अब क्या हो गया, वो ट्राइबल्स जहां रहते थे वहां से डिस्प्लेस कर दिए गए, उनकी रिहेबिलिटेशन को लेके कोई भी ढंग का काम नहीं किया गया। इससे क्या हुआ, उनकी लिविंग कंडीशंस बेकार होती गई, लिविंग कंडीशंस पुअर होती गई। दूसरा, जो वहां के ट्राइबल पॉपुलेशन थी उनको ये लगता रहा कि हमारे रिसोर्सेज को तुम एक्सट्रैक्ट कर रहे हो, इन रिसोर्सेज को एक्सट्रैक्ट करके तुम अमीर बनते जा रहे हो, देश की डेवलपमेंट कर रहे हो, ये जो डेवलपमेंट है ये हमारे पास तक तो पहुंच ही नहीं रही। हमारे एरिया से तुमने देश को डेवलप करा लिया, लेकिन हमारे एरिया के ऊपर आपने कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं करी, हमारी लाइफ सुधारने के लिए आपने कोई भी काम नहीं किया, हम आज भी पुअर हैं, हम अंडर डेवलप्ड हैं, ठीक है, हमारे पास कोई भी बेनिफिट आप पहुंचा नहीं रहे हो। तो ये इकोनॉमिक रीजन था जिसकी वजह से जो नक्सल्स थे उनको ट्राइबल पॉपुलेशन सपोर्ट कर रही थी। एक और कारण ये था कि जो बेसिक फैसिलिटी होती है जैसे कि एजुकेशन देना, खाना देना, फ्रीडम देना, ट्राइबल्स को ये सारी चीज़ें नहीं प्रोवाइड करी जा रही थी, वहां तक पहुंच ही नहीं रही थी। इसकी वजह से जितना भी ट्राइबल पॉपुलेशन का या सोशली बैकवर्ड पॉपुलेशन कह सकते हैं आप, उनका एक सपोर्ट था नक्सल्स को लेके। नक्सल्स इस तरह से अपने एजेंडा को प्रोपोगेट करते थे कि जो ये देश है, इस देश की सरकार तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर रही, तो तुम हमें सपोर्ट करो, हम इस सरकार को ही गिरा देंगे। यहाँ पे सरकार का कोई काम नहीं है, हम अपना ही रूल चलाएंगे। तो ये जो नक्सलिज्म है, उससे नक्सलिज्म को एक सपोर्ट प्रोवाइड हुआ और नक्सलिज्म ग्रो करता चला गया। और आज की डेट में भी आप देखेंगे कि बहुत सारी पुअर ट्राइबल पॉपुलेशन है जिनका सपोर्ट कहीं ना कहीं नक्सल्स को मिलता रहता है। तो आज की डेट में अगर आप चाहते हैं कि नक्सलिज्म खत्म हो जाए तो आपको दो काम एक साथ करने पड़ेंगे। पहला काम तो यह है कि आपको मिलिट्री एक्शन या फिर पुलिस एक्शन लेना पड़ेगा। ये पुलिस एक्शन से जो टेररिस्ट एक्टिविटीज हैं, जो वायलेंस हो रही है, उस वायलेंस को, उस टेररिस्ट एक्टिविटीज को रोका जा सकता है। कुछ लीडर्स हैं जो कि जो कि आज की डेट में सिर्फ इस पॉवर्टी का और ट्राइबल के सपोर्ट का गलत फायदा उठाते हैं। वो लीडर कभी भी नहीं चाहते कि एरिया में डेवलपमेंट हो, क्योंकि मान लीजिए इस एरिया में पॉवर्टी है, इस पॉवर्टी की वजह से जो ट्राइबल पॉपुलेशन है वो नक्सल्स को सपोर्ट कर रही है। अब नक्सल का जो लीडर है वो क्यों चाहेगा यहाँ से पॉवर्टी जाए? अगर इस एरिया से पॉवर्टी चली गई तो इस एरिया में पॉवर्टी चली गई तो इस एरिया में जो इनको सपोर्ट मिलता है वो सपोर्ट ही नहीं मिलेगा। जब सपोर्ट ही नहीं मिल रहा नक्सलिज्म का तो ये लीडर, लीडर किसका बनेगा? जब नक्सल को ही सपोर्ट नहीं मिला तो लीडर किस बात का? तो इसीलिए ये जो लीडर हैं इनका भी एक हिडन एजेंडा है कि ये लोग जितना रहें उतना ही पुअर रहें ताकि हम हमेशा सर्वाइव करते रहें। तो एक तरह से आप ऐसे भी कह सकते हैं कि कुछ लीडर्स ऐसे हैं जो इस पावर्टी को हमेशा, जब तक देश है तब तक इस पावर्टी को कंटिन्यू रखना चाहते हैं, ठीक है। तो कुछ ऐसे लीडर्स हैं जो कि इन आइडियोलॉजिकल सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं नक्सलिज्म को, जो कि वायलेंस को प्रोपगेट करते हैं, वायलेंस को आगे बढ़ाने की बात करते हैं। ऐसे लीडर्स को मार गिराने की जरूरत है, तो मिलिट्री एक्शन लेना है। दूसरा काम क्या करना है, दूसरा आपको इन एरिया की डेवलपमेंट करनी है। इस एरिया में आप किसी ना किसी तरह फैसिलिटीज प्रोवाइड करें, उनको ये दिखाएं कि ये जो देश है ये तुम्हारा भी उतना ही देश है जितना बाकी एरिया का है। तो उससे क्या होगा, ट्राइबल्स जो हैं, ट्राइबल्स इन लोगों को सपोर्ट करना बंद कर देंगे और अगर इस सोशली बैकवर्ड सेक्शन का सपोर्ट नहीं मिलेगा नक्सल्स का, तो नक्सल्स का सर्वाइवल बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। तो ये दोनों चीजें एक साथ चलनी चाहिए। तो अब इसको आप कैसे अपने आंसर के अंदर लिख सकते हैं? आप पहले तो पुलिस एक्शन की बात कर सकते हैं कि जो पुलिस एक्शन है उसके अंदर स्पेशल फोर्स बननी चाहिए, जैसे कि आंध्र प्रदेश की ग्रेहाउंड। आंध्र प्रदेश की ग्रेहाउंड ने बहुत ज्यादा नक्सल्स को मार गिराया था, लगभग आप ये मान सकते हैं तीस के आसपास जो लीडर्स हैं उनको मार दिया था। तो उससे जो नक्सल है वो काफी कमजोर पड़ गया था। दूसरा, पुलिस एक्शन में आपको इंटेलिजेंस सुधारने की जरूरत है, अपनी पुलिस को मॉडर्न बनाने की, पुलिस सिस्टम को मॉडर्नाइज करने की, अच्छे हथियार प्रोवाइड करने की जरूरत है। तो ये तीनों चीजें आपको पुलिस एक्शन में करनी है। चौथी चीज क्या है, देखिए नक्सलिज्म जो है वो ढेर सारे स्टेट्स में है। आप एक तरह से ये मान सकते हैं कि वो वेस्ट बंगाल से लेके आपके आंध्र प्रदेश तक है, केरला में भी देखने को मिलता है। तो इस तरह से आपका पूरा एक कॉरिडोर बना हुआ है नक्सलिज्म का।
तो आपको अब तो महाराष्ट्र, थोड़ा दिल्ली की तरफ, इन एरिया में भी थोड़ा थोड़ा इनकी एक्टिविटीज़ दिख रही हैं, लेकिन आपको क्या चाहिए, देखिए अब पुलिस है, पुलिस अगर छत्तीसगढ़ के अंदर काम कर रही है, नक्सल भाग के नीचे कहीं पे चला गया, एग्जाम्पल के तौर पे वो आंध्र प्रदेश चला गया या किसी और स्टेट में पहुंच गया, तो जो पुलिस थी छत्तीसगढ़ की पुलिस दूसरे स्टेट में जाके उन नक्सल को नहीं मार सकती। तो अब यहाँ पे इस पुलिस को दूसरी स्टेट की पुलिस की मदद की ज़रूरत है, कोऑर्डिनेशन की ज़रूरत है। तो इसीलिए पुलिस एक्शन में जितनी भी अफेक्टेड स्टेट्स हैं उनके कोऑर्डिनेशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और क्या कर सकते हैं आप, बेटर गवर्नेंस प्रोवाइड करें, उनको अच्छी फैसिलिटी प्रोवाइड करें। जो डेवलपमेंट है, डेवलपमेंट के जो फ्रूट्स हैं वो हर एक सेक्शन तक पहुंचने चाहिए। जब तक गरीबी रहेगी, लोग अंडर डेवलप्ड रहेंगे, तब तक वो इन चीज़ों को सपोर्ट प्रोवाइड करते रहेंगे। एक और जो चीज़ है जो आपको अपने आंसर में ज़रूर मेंशन करनी है, भले ही आपको ये कैसी भी लगे, वो क्या है, जो नक्सल के लीडर्स होते हैं और हमारी जो सरकार है, इनके बीच में डायलॉग स्टार्ट होना चाहिए, बातचीत चालू होनी चाहिए। गवर्नमेंट को इन नक्सल लीडर्स को वायलेंस से दूर करने की ज़रूरत है, इन्हें डिसुएड करने की ज़रूरत है कि आप हथियार छोड़ो, आप पॉलिटिक्स में आओ, आपको जितने भी आपके कंसर्न्स हैं कि आपके एरिया की डेवलपमेंट नहीं हो रही, आप चुनाव लड़ो, जीतो, उस एरिया की डेवलपमेंट करो। तो एक तरह से इस डायलॉग की बहुत ज़रूरत है कि सीज फायर हो, और सीज फायर तो खैर यहाँ पे गलत टर्म होगी, बस ये कह सकते हैं कि वायलेंस ना हो। फिर आपको जो भी ये ट्राइबल एरियाज हैं या फिर अंडर डेवलप्ड एरियाज हैं, वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करनी है, जो भी डिस्प्लेस हो रहा है उनको रिहेबिलिटेशन और रीसेटलमेंट प्रोवाइड करनी है। जो वीकर सेक्शन है हमारी सोसाइटी के, उनको मार्जिनलाइज मत करो। जो नक्सल्स के सपोर्ट हैं वो आपके वीकर सेक्शन जैसे कि एस सीज और एस टीज हैं, जो भी बहुत ज़्यादा इकोनॉमिकली पुअर हैं वो हैं, तो आप इन इन जो कि सोसाइटी के अंदर जिनके अगेंस्ट डिस्क्रिमिनेशन होता है, इन डिस्क्रिमिनेशंस को ख़त्म करो, ताकि उन्हें भी ये लगे कि हाँ हम भी इसी देश का हिस्सा हैं, ये सभी के सभी हमारे भाई ही हैं। तो इस स्ट्रेटेजी को क्या कहा जाता है कि आपको लोगों का हार्ट और माइंड जीतना है, ठीक है। तो ये स्ट्रेटेजी आपको नक्सलिज्म को रोकने के लिए चाहिए। अभी न्यूज़ में इसलिए थी क्योंकि कुछ नक्सल मारे जा रहे हैं। नक्सलिज्म जो है काफ़ी कमज़ोर पड़ चुका है इस टाइम पर, काफ़ी उनके बड़े बड़े लीडर्स जो हैं वो मारे जा चुके हैं, तो इसीलिए ये न्यूज़ में रहता है। तो आपको थोड़ा सा ट्रैक रखना है इन चीज़ों को, आप जब भी नक्सलिज्म आए तो अपने दिमाग में दोहरा लीजिएगा ताकि आंसर लिखते हुए आपको ये याद आ जाए। इस न्यूज़ में ज़्यादा मैं टाइम नहीं लगाऊंगा, आप सिर्फ इस नाम को ध्यान में रखिए कि ये जो है इसने अभी हमला किया था आसाम राइफल के ऊपर, ठीक है, सिर्फ नाम याद रख लीजिए। इस न्यूज़ के ऊपर भी ज़्यादा टाइम नहीं लगाऊंगा, आप एक बारी कल जो हमने डिस्कस किया था वो देख लीजिएगा। थोड़ा सा मैं बस ये बताता हूँ कि बेलारूस क्या कर रहा है। बेलारूस जो माइग्रेंट हैं, जैसे कि सीरिया हो गया, यमन हो गया, अफगानिस्तान हो गया, ईरान हो गया, यहाँ पे लोग बहुत परेशान हैं गरीबी से और वायलेंस से, तो वो क्या कर रहे हैं, अपने देशों को छोड़ के दूसरी जगह पे भाग रहे हैं। बेलारूस इन माइग्रेंट वर्कर्स को एक तरह से लालच दे रहा है कि तुम मेरे देश आ जाओ, मैं तुम्हें यूरोप के अंदर एंट्री करवा दूंगा। बेलारूस का ये जो बॉर्डर है ये यूरोपियन यूनियन के जो दूसरे देश हैं उनके साथ टच होता है, तो बेलारूस कह रहा है कि मैं तुम्हें यूरोप के अंदर एंटर करा दूंगा, फिर तुम यूरोप में जाओ और अपनी अच्छी लाइफ जीते रहो। तो ये जो बेलारूस है ये इलीगल एंट्री प्रोवाइड कर रहा है इन माइग्रेंट्स को। तो इस तरह की बात चल रही है, एक बार आप कल की न्यूज़ देख लीजिएगा। तो जो रशिया है, रशिया बेलारूस का बहुत ही अच्छा एलाई है, दोस्त है, तो पुतिन ने ये कहा है कि ये जो रूट कॉज है, रूट कॉज बेलारूस नहीं है, रूट कॉज है इन एरिया के अंदर, इन एरिया के अंदर जो वायलेंस हो रही है, इन एरिया के अंदर जो इंस्टेबिलिटी हो रही है, उसकी वजह से लोग माइग्रेट कर रहे हैं। बेलारूस तो बस उन्हें एक तरह से अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कर रहा है कि तुम भी अपनी लाइफ सुधार सको, ठीक है। तो बेसिकली उसने वेस्टर्न कंट्रीज जो है, वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज हो गई, यूएस हो गई, उनको टारगेट किया पुतिन ने। ये कहा है कि ये जो यहाँ पे अफगानिस्तान और ईरान जैसे देशों में इंस्टेबिलिटी है, ये यूएस और वेस्टर्न यूरोपियन देशों की वजह से ही तो हुई है, तो तुम बेलारूस को मत ब्लेम करो, तुम्हारे ऊपर ब्लेम है ये सारा। तो इस न्यूज़ में बस ये है, बहुत आपको रीड नहीं करना, बस इतना याद रख लो कि कन्फ्लिक्ट अगर कहीं पे होता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि दूसरे देश उससे अछूते रहेंगे। एक जगह का कन्फ्लिक्ट दूसरी जगह पे भी असर डालता है। तो ये जो माइग्रेशन है ये यूरोप के लिए एक बहुत बड़ा सरदर्द है। इसके बाद सूडान के अंदर एक कू हुआ था, ठीक है। सूडान के अंदर मिलिट्री ने एक कू किया था, उसके बाद मिलिट्री ने एक काउंसिल बना लिया जिस काउंसिल का नाम है सोवरेन काउंसिल। इस सोवरेन काउंसिल के अंदर Abdel Fattah al Burhan, Abdel Fattah al Burhan जो कि मिलिट्री का जनरल है, इसने अपने आप को इस काउंसिल का हेड बना दिया है। तो अब बेसिकली जो गवर्नमेंट है वो मिलिट्री चला रही है सूडान के अंदर। तो इस मिलिट्री ने जो ये कू किया है, ये जो कू किया था, इस कू के अगेंस्ट प्रो डेमोक्रेसी प्रोटेस्ट हो रहे हैं। लोग चाहते हैं कि सूडान के अंदर डेमोक्रेसी हो, इसलिए वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं। और ये जो मिलिट्री का जनरल है ये उनके ऊपर वायलेंस कर रहा है, उनकी क्रैकडाउन कर रहा है। तो सिर्फ अभी के लिए आप इतना याद रखिए, सोवरेन काउंसिल सूडान के अंदर भी कुछ कू की वजह से दिक्कत चल रही है, और ये नाम याद रखिए फतेह अल बुरहान, ठीक है। बहुत ज्यादा अच्छा। एक चीज और, यूपीएससी क्या करती है, जिन एरिया के अंदर कंफ्लिक्ट चल रहा होता है उस एरिया के कंफ्लिक्ट में कुछ सिटीज के नाम बार बार ही आ रहे होते हैं न्यूज़पेपर के अंदर। तो यूपीएससी इन सिटीज के नाम कई बार दे देती है और पूछती है कि ये सिटीज कौन से देश की हैं। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे ये अंडरलाइन कर रखा है, खार्तूम हो गया आपका, ओमदरमन हो गया, यहाँ पे आपका दारफूर रीजन हो गया। दारफूर रीजन कहाँ पे लाई करता है, सूडान में लाई करता है। तो ये जो मैंने अंडर गोले मारे हुए हैं, आप इनको एक बार ही देख लीजिएगा। पीडीएफ आपको वही हमारी ऐप से मिल जाएगी फ्री रिसोर्सेज के अंदर। तो एक कन्फ्लिक्ट तो आपने ये सूडान में देख लिया जो कि मिलिट्री कू की वजह से हो रहा है। दूसरा कन्फ्लिक्ट आप याद रखेंगे एरिट्रिया और इथोपिया की वजह, इथोपिया के अंदर एक कन्फ्लिक्ट चल रहा है। इसके अंदर आपको बस ये नाम याद रख लीजिए अभी कि जो आपके एरिट्रिया है, एरिट्रिया की रूलिंग पार्टी है People's Front for Democracy and Justice, और आपके इथोपिया के अंदर जो रिबेल है उनका नाम है टिग्रे पीपल्स लिबरेशन फ्रंट। सिर्फ अभी इतना याद रखिए, और इन दोनों के बीच में कन्फ्लिक्ट है ये याद रखिए। और ये एक छोटी सी न्यूज़ है। छोटी न्यूज़ क्या है कि हबीबगंज स्टेशन को, मध्य प्रदेश के अंदर जो हबीबगंज स्टेशन है उस स्टेशन का नाम चेंज करके अब रानी कमलापति स्टेशन कर दिया है। रानी कमलापति एक गोंड क्वीन है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। और इसके अलावा आपको जो एडिशनल इन्फॉर्मेशन हिस्ट्री से जुड़ी हुई याद रखनी है वो बिरसा मुंडा के बारे में थोड़ा सा पढ़ना है और मुंडा रिवोल्ट के बारे में आपको पढ़ना है। हमारे जो हिस्ट्री का मॉडर्न इंडिया का लेक्चर है वहां पे आप इन दोनों के बारे में आराम से पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो आज के न्यूज़पेपर में यही न्यूज़ थी। तो मेजर फोकस इस बात पर है कि कहाँ कहाँ से सवाल आ सकते हैं।